आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि हम इस तरीके के टेक्स्ट एनिमेशन कैसे क्रिएट कर सकते हैं। सो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक शेप ली हुई है और उसके ऊपर मैंने यहाँ पे एक टेक्स्ट रखा हुआ है और उसके ऊपर और नीचे मैंने यहाँ पे एक स्ट्रोक लाइन ड्रॉ करके कुछ डिज़ाइन टाइप यहाँ पे क्रिएट किया हुआ है, ठीक है। सो आपको जो भी यहाँ पे डिज़ाइन करना है वो आप यहाँ पे कर सकते हैं और उसके बाद आपको सारी लेयर्स को सेलेक्ट करके यहाँ पे एक प्री कॉम्प रेडी करनी है। ओके, बेसिकली हम इस कंटेंट को यहाँ पे अल्फा मेट करने वाले हैं। सो आपको क्या करना है, यहाँ पे एक शेप ड्रॉ करनी है अल्फा मेट के लिए। उसके बाद आपको क्या करना है, इन दोनों लेयर्स को सेलेक्ट करना है, कंट्रोल डी प्रेस करके इन दोनों का एक एक डुप्लीकेट तैयार कर लेना है। अब मैं सबसे पहले इस नीचे वाली दोनों लेयर्स को हाइड कर देता हूँ, ठीक है। तो ये मेरे पास एक शेप लेयर है और उसके बाद मेरे पास यहाँ पे एक कुछ कंटेंट है जिसको मुझे इस तरीके से एनिमेट करना है। हमें जो ये शेप रखनी है वो अपने इस कंटेंट के प्रॉपर सेंटर में रखनी है। अब हमको यहाँ पे क्या करना है, ऊपर हमने इस शेप को रखा हुआ है और इसके नीचे जो कंटेंट वाली प्री कॉम्प है इसकी प्रॉपर्टी में जाके आपको यहाँ पे अल्फा मेट करना है। अल्फा मेट, अगर आपके पास यहाँ पे ये ऑप्शन नहीं आ रहा है तो आप टॉगल स्विच पे क्लिक करेंगे और ये यहाँ पे आपके पास आ जाएगा अल्फा मेट। जैसे ही मैंने इसको अल्फा मेट किया तो इसने क्या किया है कि जो हमारी ऊपर ये लेयर रखी हुई थी शेप लेयर, इसने इसको हाइड कर दिया है और इसके नीचे जो कंटेंट लेयर थी उस लेयर को इसने विजिबल किया है ऊपर वाली शेप लेयर के अंदर। मीन्स इस शेप लेयर के अंदर जितना पार्ट इस लेयर का आ रहा था वो यहाँ पे विजिबल है और जो पार्ट इस लेयर का इस शेप लेयर के बाहर जा रहा था वो उसने यहाँ पे हाइड कर दिया है। अब आपको क्या करना है, अब मैं नीचे वाली दोनों लेयर्स को यहाँ पे इनेबल कर देता हूँ और आपको अब करना है कि इस नीचे वाली कंटेंट लेयर को यहाँ पे करना है अल्फा इन्वर्ट। अब अल्फा इन्वर्ट कैसे वर्क करता है, सपोज मैंने यहाँ पे अभी किया हुआ है अल्फा मैट, अगर मैं यहाँ पे करता हूँ अल्फा इन्वर्टेड मैट तो ये क्या करेगा कि जो पार्ट इस शेप लेयर के अंदर नहीं आ रहा है वो यहाँ पे विजिबल रहेगा और जो पार्ट इस लेयर का इस शेप लेयर के अंदर आ रहा था जो ये इसने अभी विजिबल किया हुआ था उसको इसने हाइड कर दिया है, ठीक है। तो मैंने इसको यहाँ पे किया था अल्फा मैट और अब मैं क्या करूंगा कि इस नीचे वाले कंटेंट लेयर को मैं कर दूंगा यहाँ पे अल्फा इन्वर्टेड मैट, ओके। और पहले की फ्रेम पे जाके मैं इन दोनों की पोजीशन पे एक एक की फ्रेम लगा दूंगा। उसके बाद मुझे जाना है लगभग दो सेकंड्स आगे और यहाँ पे जाके एक एक की फ्रेम और लगाना है। उसके बाद मैं पीछे वाले की फ्रेम पे जाऊंगा और यहाँ पे इस लेयर की पोजीशन को मैं कुछ इस तरह करूंगा कि ये दिखाई देना बंद हो जाए, ठीक है। और अब नीचे वाली लेयर की पोजीशन को मैं करूंगा इस तरीके से, है ना। तो ये दोनों लेयर्स हमको अभी दिखाई देना बंद हो चुकी हैं और मैं अब इन चारों की फ्रेम को सिलेक्ट करूंगा, एफ नाइन प्रेस करूंगा और ग्राफ एडिटर में जाके मैं इनको मॉडिफाई कर लूंगा।
तो कितनी कूल सी एनिमेशन बड़े इजी स्टेप्स में बन चुकी है। अब हमको जितनी भी देर इस टेक्स्ट को यहाँ पे अपीयर रखना है, हम उतना गैप यहाँ पे लेंगे। सपोज मुझे यहाँ तक इस टेक्स्ट को रखना है, उसके बाद इसको एग्जिट करना है, तो मैं क्या करूंगा, मैंने ये ऊपर वाली लेयर सेलेक्ट की और ये दोनों की फ्रेम सेलेक्ट किए, कंट्रोल सी से इनको कॉपी किया, फिर कंट्रोल we से मैंने इनको पेस्ट कर दिया। नीचे वाली लेयर के की फ्रेम्स को सेलेक्ट किया, कंट्रोल सी किया और कंट्रोल we से पेस्ट कर दिया। और अब हमको इन चारों की फ्रेम्स को सेलेक्ट करके राइट क्लिक करना है और की फ्रेम असिस्टेंट में जाके टाइम रिवर्स की फ्रेम पे क्लिक करना है। चारों की फ्रेम्स रिवर्स हो चुके हैं। अब अगर मैं आपको ये प्ले करके दिखाऊं, I hope आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा होगा और आपने इसको काफ़ी इंजॉय किया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हमको मोटिवेशन मिलता रहे और हम आपके लिए ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस लेकर आते रहें। सो चलिए गाइज, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।